रिया अपनी ऑफिस कैंटीन में अपनी सहेलियों के साथ बैठी लंच कर रही थी। उनके बीच इस बात पर बहस हो रही थी कि भूत होते हैं या नहीं। किसी का कहना था कि भूत होते हैं तो किसी का कहना था नहीं होते। रिया उनकी बातें सुन रही थी और लंच करने में व्यस्त थी। टीना, क्या यार रिया, तू भी तो कुछ बोल, तुझे क्या लगता है? रिया, यार तुम लोग ये फालतू के बातों पर भरोसा करती होगी, मैं नहीं करती, सब कुछ भ्रम होता है। अदिति, अच्छा रिया, तुझे ऐसा क्यों लगता है? बता रिया, ये भूत प्रेत सब मन का वहम होता है। दुनिया चांद पर, मंगल पर पहुंच गई और तुम लोग ये फालतू की बातों में टाइम खराब कर रही। टीना, मेरी दादी ने देखा है, सच में यार भूत होते हैं। रिया, अच्छा तो तुझे अगर कभी भूत मिले तो मेरे घर का एड्रेस दे देना, मैं भी तो देखूं कैसे होते हैं। अदिति, क्या यार तू भी ना। रिया, लंच तो फिनिश हो गया, अब चलो फिर से कम पर लगो और उस खट्स मैनेजर की चिक चिक सुनो। टीना, क्या करे मजबूरी है, चल चलते हैं, नहीं तो देर हो जाएगी। मुझे आज ही एक जरूरी प्रेजेंटेशन भी बनाना है। सभी अपने अपने काम में लग जाती है। रात के दस बजे रिया ऑफिस से घर पहुंचती है। दिन भर की थकान मिटाने के लिए वह हॉट वाटर बाथ लेती है और आईने के सामने खड़ी हो अपने बाल सुलझाने लगती है। वो अपने बाल सुलझा ही रही होती है कि उसे लगता है कि आईने में रिया की जो तस्वीर है वह उसे घूर रही है। रिया गौर से देखती है तो सच में आईने में बनी रिया की तस्वीर रिया को सच में घूर रही होती है। रिया डर से कांपने लगती है, उसके मुंह से आवाज भी नहीं निकलती। आईने में बनी रिया की तस्वीर अचानक जोर जोर से हंसने लगी और कहा, रिया बताओ, भूत होते हैं या नहीं होते? रिया तो चाहकर भी ना बोल पा रही थी, न अपनी जगह से हिल पा रही थी। धीरे धीरे आईने से उस तस्वीर ने अपना हाथ निकाला और रिया को अपनी ओर आईने में ये कहते हुए खींच लिया कि तुम्हें जानना था ना कि भूत कैसे दिखते हैं, तो आओ मैं दिखाती हूं। रिया समझ चुकी थी कि अब वो जिंदा नहीं बचेगी और यह भी जान चुकी थी कि भूत होते हैं। अगले दिन ऑफिस सभी इस बात की चर्चा कर रहे थे कि रिया लापता कैसे हो गई।